भारत एक ऐसा देश जिसे संतों की भूमी कहते हैं एक ऐसा देश जहान जाने कितने ही साधू संतों ने जन्म लिया और इस धर्ती को धन धन्य कर दिया इसी तरह आज से कई वर्षों पहले बिहार के पटना में जन्म हुआ एक ऐसे संत मनिशी का जिनके जीवन का केवल एक उद्देश्च था हरी नाम का प्रचार प्रसार करना गुरुजी का बचपन बीता जिस कारण बचपन से ही महराजश्री का धान धार्मेक कार्यों में लग दया इश्वर के नाम के स्थान के साथ साथ ही महराजश्री ने अपनी शिक्षा पटना के हाई स्कूल से पूरी की और फिर मुंबई में आकर पूर्ण रूप से आध्यात्मिक जीवन को समर्पित हो गए महराज्च्री पिछले 18 से 20 वर्षों से मुंबई सिसटे वसई तालुकार नाला सोपारा विरार में आकर रहने लगे और कृष्ण नाम संकीरतन, भागवत कथा तथा अनेक धार्मिक कार्यों द्वारा हरी के नाम का प्रचार प्रसार का कार्य शुरू कर दिया और हरी के नाम का प्रचार प्रसार गुरु जी ने केवल भारत में ही नहीं बलकि विदेशों में भी किया गुरु जी अब तक देश विदेश में 500 से अधित कथाईं कर चुके हैं और अपना ग्रिहस्त जीवन भगवान की सेवा कथा प्रचार में समर्पित कर चुके हैं। प्रचार में भगवान की से अधित कर चुके हैं। इसे चालाग भगते हैं, वो बोलते हैं प्रभजी यहां से श्लोक नहीं बोलते हैं। क्या कहते हैं? गीता के श्लोक नहीं बोलते हैं। बहुत ऐसे हैं, कोई बिद्वान हो सकते हैं या जिग्यासु हो सकते हैं। तो श्लोक नहीं बोलने का उन्होंने क्या अर्थ निकाला होगा। जो उनकी इक्चा होगी निकाला होगा। लेकिन मैं इसलिए आज श्लोक नहीं बोलता हूं, बहुत ज़ादा, कि वह सर के उपर से जाएंगे, कहां से जाएंगे? सर के उपर से जाएंगे. और जितना जरूर ये दवायुत नहीं लेना चाहिए जादा दवाय लेने की ओवर्डोज हो जाता है क्या हो जाता है मैं बोलता रहूं और आप सुनना अच्छी बात है समझे या ना समझे शलोक सुनना चाहिए लेकिन मैं इस महतपुर्ण टाइम को बहु मुल्ले टाइम को चाहता हूँ कि आप पूरा-पूरा समझिये और इसलिए सरल करके उसके अनुवाद को अतातपरे को बता रहा हूँ अगर किसी को श्लोकी सुनने का सौक है तो पच्चीस रूपे की सीडी आती है गीता की पूरी साथ सो श्लोक कितने की पच्चीस रूपे की और इतने छोटे-छोटे बच्चे को पूरा श्लोक याद है श्लोक याद करना बोलना कोई इतने बच्चे हैं न तीन चार पांच साल दस साल वाले सब भी रायम सियाद कर लेते जो उनको बुक में रहता है माबाब को एक याद नहीं रहता बच्चे तोती की तरह बोलते रहते इसका ये मतलब नहीं हो गया कि बच्चा जादा होश्यार है माबाब बेवकूब है लेकिन मुंडे मुंडे मती भिन्ना क्या कहते है संक्राचार जी मुंडे मुंडे मती भिन्ना जितने मुंडी है उतने उतने मती है अलग-अलग उतना समझदारी है तो अगर किसी को श्लोक से प्रेम है अच्छी बात है बुरी बात नहीं है पचीस रुपे की भगवत गीता की सीडी आती साथ सो श्लोक आदे एक घंटे में बोल दिये जाते सुन लिजे और परम संतोज करिए लेकिन साथ उसका एक का भी अर्थ समझे तो मैं समझू आप पड़म बुद्धि माने जब हमें समझा ही नहीं उसका क्या लाब है शहिद की सीसी लेके आए और खाए नहीं सिर्फ देखते रहे तो उसका स्वाद उसका गुन उसका लाब प तो इसलिए बहुत सरल सरल शब्दों में भासा में ये गीता जी के श्लोंक का जो तातपर है अनुबाद है और तातपर है मैं आप सबको सुना रहा हूं ऐसे ही लोगों के रुचियास धर्म में भागवत में कथा में रामायन में संकिर्तन में कम हो गई है अब पंडित जि के स्लोंक ही बोलते जारे अपने आनन्द के लिए तो आपको कब आनन्द होगा? हरे लोगों को एसे लोग बहुत मिलते थे प्रभपाट जिब दुनिया भर पचार कर रहे थे तो ऐसे दिमागी, बीमार लोग बहुत मिलते थे कुछ तो निकालू उसमें से लोगों में जो qualification होनी चाहिए न अच्छा गुद देखना चाहिए प्रेश उसके पाद छोड़ देना चाहिए लोगों में से अच्छी चीज़ें लेनी चाहिए जो उसका कमजोर है उसके पास रहने दू लेकिन लोग कैसे कच्रा ढूंते, कच्रा वाले, क्या कच्रा मिलता है, मैं वाइट कापुरा पहना, इसमें काला किदर है, जो बताओंगा, काला कैसे हो गया, अरे इतना सारा उजला है, उसका आनंद करो न, कितना उजला पहना है, तो नहीं, अगर काला एक नहीं मिलेगा, तो रंग फेक के ब योगी मिला किया तपस वितब करने वाला. प्रभुपाद जी को बोला, आपको मालूम है, मैंने 25 साल तपस्या किया है, और मैं पानी पे चलता हूँ, गंगा जी में चलके उपर उपर चलके पार हो जाता हूँ. प्रभुपाद जी हसे बहुत, बोले बहुत अच्छा, कितने साल बोला आपने, बोला 25 साल, उदर एक नाव बाला खरा था, खुटा गार के, नाव लेके, कोई ग्राक आएगा तो पार कराऊंगा. प्रभुपाद जी उस नाव में हस्ते हस्ते बैट गए और उसको भी बिठाया, उसको लगा कुछ इनाम देंगे, उनके साथ दो साड़ और अनुआईते, उनको लगा इनाम देंगे, नाव बाले को बोला उस पार पोचाने का कितना पैसा, नाव बाले बोला एक आदमी का आठाना, कितना? एक आदमी का पचास पैसा, फिप्ती पैसा, बोले पोचा दो, उस तरब गए, चार पाँच आदमी ते आठाने के हिसाब से दो अडाई रूपया दे दिया, बोला पचीस साल में आपने खाले अडाई रूपया कमा है, पचीस साल की जो तपस्या है, उसक अजगे क्या? अरे महनत ऐसे करो तब उसके लिए करो जिससे भगवत प्राप्ति हो, यह कौन सा तप है? पानी पे चल लेता हूँ, अबा में ओड़ जाता हूँ, क्या होगा उससे? भगवत धाम मिल जाएगा, भगवान मिल जाएगे, भगवत प्राप्ति हो जाएगे, हम कितना प्रॉबलम है? कितना बार अंदर गया होगा, पानी प्या होगा, हुआ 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 दम गोटा होगा, एक दिन में तो नहीं हो गए राप्तिश साल, तो ऐसे ऐसे दिमागी लोग उनको, उनके लिए प्रात्ना करते हैं, जाने तो कुछ जादा हो जाएगे, उनके ल आदोस दर्सी गुनों को ले अपने जीवन में, बोलिये उनके लिए प्रातना करें उन सब ऐसे भाव विचार वाले लोगों के लिए प्रातना करें बगवान के चर्णों में, कि आज से वो अदोस दर्सी बनें, दोस ना देखें, वो गुन देखें, मैं आप सबसे भी इनका सब दोस भगवान ले ले, तो हम ऐसे भक्तों के लिए, मैं उनको भक्त भी बोल रहा हूं, क्योंकि वो भक्ती है, भले उनका थोड़ा सा अभी, पूरा ग्यान पका नहीं है, तो इसलिए एक बार भगवान के चर्णों में, हरे कृष्ण माया मंदर बोलेंगे, हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे हरे, तो ऐसे जो सिवचर्चा हो रही है घरगर में संसार भोग और भंडारन के लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं ये अज्ञान के कारण हो रहा है हम कल परसों से ये बात करते जा रहे कि अज्ञान दुख का कारण है अज्ञान भटक ने क्या खारण है जो हमें पता ही नहीं चलता क्या करना नहीं करना कृष्ण के पाथ जाओं कि पूरी दुनिया के हमने पेड का उधारन 33 करोर देवी देवताओं के पाथ जाओं तो यही बाटी जारे और हर घर में सिवचर्चा हो रहा है और सब संसार भोग बंडारन कच्रा मांग रहें कच्रा मैं उन सब भक्तों से निवेदन करूं और भगवान के चर्नों में भी प्रातना करता हूं कि हे सिवजी इनको सद मती दीजिए सद बुद्धी दीजिए कि यह सिवचर्चा तो खूब करें अभी जितना कर रहें उससे सव गुना बढ़ा दें लेकिन आप जो कर रहें वो मांगें आपसे उतना तो सीख लें इनकी बुद्धी इतनी तो तेज कर दो कि आपसे उतना तो मांग ले कि मैं हरी भजन करूए जगत सब सपना है सिर्फ और सिर्फ भगवान का भजन करूँ भगवान की धाम को जाऊँ भगवान को सरनागत हो जाऊँ चर्चा में कमी मत रखो लेकिन भाव बदलो जो आपकी इक्षा है उसको सिफ्ट करो अलग कि कौन से प्रकार से भगवान की सेबा बड़े कभी भगवान का घर में मंदिर वने विष्णू का, कृष्ण का राम का, सिता राम जानकी का रादा कृष्णा का ऐसे उनको मांगना चाहिए और फिर ये जो भोग भंडारने अपने आप मिलेगा वो तो भगवान तुरंद लाके दे देते हैं जैसे ही को उनके सरन में जाता है तो इस प्रकार से हम लोग कल देख रहेते हैं सिफु जी दर्शन के लिए लालाई थे और भगवान का दर्शन हमेशा करना चाहते हैं और ब्रिंदावन में भी भगवान गोपिश्वर बनके विराज माने हमेशा भोले नाथ गोपिश्वर नारी के रूप में वहाँ जो सिंगार होता है उनको नारी जैसा सिंगार किया जाता है गोपी बना के गोपियों का सिंगार क्योंकि भगवान वहाँ पे गोपी बनके आयते रासलीला में सामिल होने के लिए तो सिव जी से ये सीखना चाहिए कि हमें हमेशा भगवान का दर्शन और जब दर्शन करेंगे तो स्मरन बना रहेगा और स्मरन बना रहेगा तो सतत आपके मूँ से ये चलता रहेगा तो अभी कल के विराम से आगे बढ़ते हैं भगवान ने कहा कि सब मैं ही मैं हूँ मैं ही मैं हूँ आप लोग विष्वास हो रहा है या भी भी अर्जुन वाली इस्तिति है विष्वास हो रहा है पक्का सब लोगों को जिनको हो रहा हाथ उठा के बोले महा मांत्र तो अब हम लोग आगे के श्लोक में चलते हैं भगवान अब अपना विराट रूप अर्जुन के ग्यारवे ध्याय भगवान का विराट रूप है अर्जुन निवेधन करता है भगवान से कि भगवान अब मैं अस्वस्थ हो गया हूँ हे क्रिष्न अब मैं पुन्ता अस्वस्थ हो गया हूँ कि जो कुछ भी हैं, आप ही हैं, लेकिन अरजुन निवेधन करता है कि अपने विराठ रूप को मुझे दिखाईए, क्या निवेधन करता है? मुझे आपका विराठ रूप दिखाईए, और जब भगवान ने अपना विराठ रूप दिखाया, तो अरजुन देख न सका, अर कि भगवान के मुख में जितना भी सुना था अभी तक, जितना भी चर अचर जगत में जीव है, भगवान के मुख में एक तरफ से जा रहा है, दूसरी तरफ से आ रहा है, अनेक अनेक सादू, संद, महत्मा, रिशिमुनी, राक्षा, ससुर, ब्रह्मा, नारत, सिव, अनेक अ दब जाते थे, जैसे कोई एक हजार किलो के नीचे टमाटर दब जाता है, एक ही बार में पूरा खोपड़ी पाउडर हो जाता था, सौस बन जाता था, ये सब देखके, अरजुन एकदम थरतर कापने लग गए, और फिर अरजुन निवेदन किया भगवान, बस अब और अप आप जो पहले की स्थिती थी, जैसे पहले थे उस रूप में आ जाएए, और फिर भगवान ने अपना वही पहले का रूप में आ गए, और फिर अरजुन से कहते हैं, बोलिए हरे क्रिश्ना, हरे क्रिश्ना, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम आप इस चर तथा अचर संपुर्ण द्रिस जगत के जनक हैं आप परम पुझ्य महान अध्यात्मिक गुरु हैं ना तो कोई आपके तुल है ना ही कोई आपके समान हो सकता है हे अतुल सक्ति वाले प्रभु भला तीनों लोकों में आप से बढ़ कर कैसे कोई हो सकता है प्रमान दे रहे कौन? अर्जुन एक बार फिर से बोलता हूँ आप लोग ध्यान से सुनिए आप इस चर तथा अचर संपुर्ण द्रिस जगत के जनक हैं संपुर्ण द्रिस जगत के जनक हैं चर और अचर दोनों आप परम पुझ महान अध्यात्मिक गुरु है कल हमने बताया था कोई गुरु नहीं मिलता है आपको अपने आप पे भरोसा नहीं अगले पे भरोसा नहीं है तो कृष्णम बन दे जगत गुरु कृष्ण को गुरु बना लिजिए और कृष्ण कहां मिलेंगे तो भगवत गीता जी में मिलेंगे तो घर में गीता जी रखेंगे तब तो मिलेंगे और पढ़ेंगे तब तो आपके सामने आएंगे आपके जीवा पे तो आप सब रखेंगे और पढ़ेंगे तो बोले हरे कृष्णा फिर कहते हैं कि ना तो कोई आपके तुल है ना तो कोई भी आपके तुल है। नहीं कोई आपके समान हो सकता है क्या बोल रहे हैं हो भी नहीं सकता है भी नहीं और हो भी नहीं सकता हे अतुल सक्ति वाले प्रभू भला तीनों लोकों में आप से बढ़ कर कोई कैसे हो सकता है अतुल सक्ति वाले प्रभू अतुल मेंस जिसका कोई तुलना नहीं हो सकता भला आप से बढ़ कर तीनों लोकों में कोई कैसे हो सकता है जब आप ही सबी कारणों के कारण है गीता जी पर भरोसा है आप लोगों को बोलना पड़ेगा तो हम सब को भी अतुल विश्वास रखना पड़ेगा है ना हम लोगों को भी पक्का दृड संकल्प रहना पड़ेगा और हमेशा गीता जी का संग करना पड़ेगा और हमेशा निरंतर हरी नाम गाना पड़ेगा निरंतर चलते रहे फिरते रहे उठते बैटते सोते हमेशा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे हमेशा यह गाते रहना पड़ेगा तो इस प्रकार से अर्जुन क्या कर रहा है स्टैंपिंग है न उसको प्रमानिक कर रहा है और हम सब सुन रहे हैं समझ रहे हैं कि हम सब भी अरजुन जैसे ही है तो हम सब भी अभी हाथ उठाके यह प्रमान दे रहे हैं कि नहीं यह सही है बराबर है यही सही है बाकी कुछ सही नहीं है क्योंकि ये पाँच हजार साल से as it is है इसके आगे आज भी कोई गरंट आया नहीं और जैसे अर्जुन कह रहे है तो आएगा भी नहीं लेकिन मंद मती लोग फिर भी जाएंगे सुनने के बाद भी कहा जाएंगे पेड की पूजा करने है अगर पेर की पूजा करना है तो एकी ब्रिक्षे ओ दिब ओ यहाँ पे विराजवान है भक्ति देवी तुलसी महारानी जो भगवान की अनन्य भक्तन है और भगवान बिना तुलसी का भोग नहीं गरन करते इतना प्रेम देते और जब तुलसी आरती आप लोग तो आए नहीं तो सुना ही नहीं उनको भगवान की प्रियसी बोलते तूलसी क्रिष्णा प्रेयसी नामो नमा तूलसी क्रिष्णा प्रेयसी नामो नमा राधा कृष्णा सेवा पावे यही अभिलासी तूलासी कृष्णा प्रेअसी नामो नामा क्या कह रहें? तूलासी कृष्णा प्रेअसी आपको प्रनाम करते हैं नामो नामा और सिर्फ मांगती कि रादा कृष्णा सेवा, यही अभी लास, रादा कृष्णी की सेवा में लगे रहूं, तो घर में तुलसी तो रखते हैं, लेकिन रख देते हैं, क्यों रख देते हैं, कि कोई आएगा तो बताऊंगा, मैं शुद्ध भक्त हूं, क्या बताऊंगा, कि म I am the pure devotee, मैं शुद्ध भक्त हूं मेरे जैसा, और कोई भक्त नहीं, उसकी सेवा नहीं तुलसी जी की होती है, ना प्रणाम मंत्र आता है, ना प्रदक्षिना मंत्र आता है, ना ही पूजा करना आता है, ना उनका सेवा करते हैं, घर में है, पेड बना के रख दिया है, क्या पूधा है, पूधा, जो रखते बना के पूधा, समझ लो सबसे बड़ा है बौधा, बौधा समझते हैं, बुद्धु, उनका प्रदक्षना करने से क्या होता है, मालूम है क्या, आनि कानी चा पापानी, ब्रह्मात्या दिकानी चा, तानी तानी प्रण संती, प्रदक्षिना पदे पदे, हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, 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 हरे, हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे, हरे, हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, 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 हरे, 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 हरे Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna कृष्णा कृष्ण आरे ए हारे neighbours आरे आरे राव आरे राम आरे आरे लम राम आरे हारे जायो तुल्से महारानी गली यह जाये तुल्सी महाराणी ब्रिंदे देवी जयो ब्रिंदे देवी क्रिश्न भक्ति प्रदायनि तुल्सी महाराणी की जय तुब सर्फ प्रदक्षना करने से ब्रह्म हत्या का दोस भी निकल जाता है आनी कानी चापा पानी ब्रह्म हत्या दिकानी चा एक एक पद पे एक एक बार जब प्रदक्षना करते हैं तो ब्रह्म हत्या जैसे पाप भी तुल्सी महाराणी छमा कर देती हैं और भगवान के चर्नों में आपको मती लगाती हैं भगवान की सेवा की तरफ आपको लगाती हैं लेकिन घर में तुल्सी महाराणी की सेवा नहीं है और सेवा बड़ा आसान हैं नहा धो के तुल्सी महाराणी को सर्फ एक लोटा जल दे दीजिए प्रेम से गोविन दर्पनम करके भगवान का नाम सुनके तुल्सी महाराणी जूमने लग जाती है और अगर अच्छा करना है तो कुछ फूल, कुछ दीपक से आरती दिखा लिजिए तुल्सी महाराणी का और संद्या के समय तो जरूर करना चाहिए तुल्सी महाराणी की संद्य आरती और पूजा, जलडान इस प्रकार से कृष्ण को बहुत जल्दी प्रसन कर लेंगे कृष्ण दो चीज से बहुत जल्दी प्रसन होते एक तुल्सी महाराणी की सेवा पूजा और दूसरा इकादिसी ब्रत का पालन इकादिसी ब्रत का पालन तुल्सी महाराणी की सेवा पूजा Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, लेकिन हम लोग हैं कि सुधरते नहीं, हम लोग हैं कि कहीं कहीं लिखा रहता है, हम सुधरेंगे नहीं, क्या लिखा रहता है श्लोगन, ट्रक, टैंपो के पीछे लिखा रहता है, हम सुदरेंगे नहीं तो हमारी स्थिति ऐसे बनी रहेगी, as it is और भगवान का फिर क्या उदर उथल पुथल होता है भगवान के हिर्दय में बताओं एक छोटी सी कता बता देता हूं कैसे भगवान फिर अपने द्वारा जो उत्पन जीव है उसकी दसा देखके भगवान के आलत क्या होती हाई रे जीव, हमारे ये सब एक धोबी ता एक धोबी जिसके पास एक गदे थे क्या थे धोबी के घर में गदा होता है आप देख रहे थे परम पूजय श्री मधुमंगर दास जी महराज के सानित्र में श्रिमत भगवत कथा का विशेश प्रसारण ये कारिक्रम नुरंतर चलता रहे जन जन तक हरी नाम पहुँचता रहे भगवान श्री जगन्नात, बलदेव एवं सुभत्रा जी अपने स्वयम के स्थान में विराजमान हो सके इसके लिए आप सभी दान दाताओं से अनुरूद है कि इस परम पवित्र कार्य में ज्यादा से ज्यादा सहयोगति कर भगवान की खृपा एवं प्रेम प्राप्त करें हरे कृष्ण कृष्ण